Welcome to exam Sahpathi. आज के इस lallantop प्रश्नों की सीरीज़ में हम लोग क्या कर रहे हैं, current affairs और GK का revision कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही होगी तो आप इसको जो है कमेंट करके बता सकते हैं। आप लोग कुछ ना कुछ कमेंट जरूर कर दिया कीजिए, ठीक है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका क्या है, पहला पॉइंट है आपका कि विश्व में मसालों का सबसे बड़ा उत्पादक, उपभोक्ता और निर्यातक कौन सा देश है। यानी कि सबसे ज़्यादा उत्पादन भी होता है, सबसे ज़्यादा उपभोग भी यहाँ होता है और सबसे ज़्यादा निर्यात भी यहीं से होता है, तो वो है आपका भारत। और विश्व का मसाले का कटोरा किस देश को कहते हैं, तो मसाले का कटोरा भी भारत को कहा जाता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा उत्पादन यहाँ पे होता है, इसीलिए ये विश्व का मसाले का कटोरा है भारत अपना। ओके, भारत में मसाले का उत्पादन किस राज्य में सर्वाधिक होता है? अभी तो आपने देखा कि भारत में सबसे ज़्यादा होता है, तो भारत में भी किस राज्य में सबसे अधिक होता है मसाले का उत्पादन, तो वो राज्य है आपका केरल। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा, कोयला के प्रमुख प्रदूषण सूचकांकों के लिए कौन सा एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया गया है? ये भी हाल ही के जनवरी का current affairs है, तो आप याद रखना कि कोयले के लिए जो आपका एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, एक पोर्टल लॉन्च किया गया है, उसका नाम है कोयला दर्पण, ठीक है। प्रदूषण सूचकांकों के लिए जो है ये पोर्टल जारी किया गया है कोयला दर्पण के नाम से। सुपेस पोर्टल का संबंध किससे है? तो सुपेस पोर्टल जो है ये आपका किससे संबंधित है? तो सुपेस पोर्टल और चैंपियन पोर्टल ये दोनों संबंधित है किससे? सर्वोच्च न्यायालय से, ठीक है। तो याद रखना सुपेस पोर्टल आपसे exam में भी पहले पूछा जा चुका है। अगला है आपका कार्डामम हिल। कार्डामम का मतलब होता है इलायची, तो इसी को इलायची पहाड़ियाँ भी कहा जाता है। तो इलायची पहाड़ियाँ कहाँ पर स्थित है अगर आपसे पूछ लिया जाए, तो इलायची पहाड़ियाँ जो है केरल राज्य में स्थित हैं, ठीक है। हाल ही में कहाँ के केसर और लौंग को जीआई टैग दिया गया? तो केसर के लिए आप सब जानते हो कौन सा प्रसिद्ध है, तो केसर के लिए है कश्मीर प्रसिद्ध, ठीक है। और लौंग कहाँ की प्रसिद्ध है, तो वो है आपकी कन्याकुमारी को। तो कन्याकुमारी की लौंग को जो है जीआई टैग और केसर जो है कहाँ के, कश्मीर के केसर को जो है जीआई टैग हाल ही में प्रदान किया गया है। अगला है आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब हुआ अगर आपसे पूछ लिया जाए, तो इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। स्थापना और राष्ट्रीयकरण दोनों अलग-अलग है, ठीक है। स्थापना कब हुई थी, तो स्थापना एक अप्रैल को हुई थी उन्नीस सौ आपका पैंतीस में, ठीक है ना। अब, अब आपका वन नाइनटी थर्टी फाइव, ठीक। तो एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में स्थापना हुई थी, राष्ट्रीयकरण हुआ एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। अगला है चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण 1969 में किया गया था, ठीक है ना। उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। तो चौदह बैंकों का पहले राष्ट्रीयकरण हुआ, उसके बाद क्या हुआ कि छः और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो चौदह बैंकों के राष्ट्रीयकरण के बाद छः और बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो ये किया गया था उन्नीस सौ अस्सी में, ठीक है। तो ये आपसे exam में पूछा गया क्वेश्चन है, ये पूछा गया है कि चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब, कब हुआ, नाइनटीन सिक्सटी नाइन। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि छः बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो वो हुआ था आपका उन्नीस सौ अस्सी में, ठीक है।
इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कब हुआ? तो पहले जो है जो आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया था, इसका नाम क्या था? इसका नाम पहले था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है ना। कब तक इसका नाम इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था? 1 जुलाई 1955 तक, ठीक। तो 1 जुलाई 1955 से इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम क्या रख दिया गया? तो वो रख दिया गया आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और ये इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कैसे बना था? तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया किन किन बैंकों से मिलकर बनी थी, आपको ये जानना है। तो आप देखिए Kolkata bank, Madras bank, bank and Bombay bank, इनको मिलाकर के 1921 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी और यही आगे चल करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बन गई 1955 में, ठीक है ना। तो 1921 में बनी थी आपका कोलकाता, मद्रास और बॉम्बे के बैंक को मिलाकर के इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। फिर 1955 में इसका नाम क्या रख दिया गया? एसबीआई, ठीक है। अगला देखिए, डल झील में एटीएम किस बैंक के द्वारा स्थापित किया गया है? तो ये भी आपका करंट का क्वेश्चन है। तो ये एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने डल झील में जो है आपका एटीएम जो है नाव पे स्थापित किया है, ठीक है ना। तो वो आपका चलता फिरता एटीएम है वो। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अगर वर्तमान अध्यक्ष पूछ लेंगे तो आपका ये भी करंट का क्वेश्चन हो जाएगा। ये हो जाए आपके दिनेश kumar खारा, ठीक है। तो दिनेश kumar खारा वर्तमान में आपके चेयरमैन है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। विश्व का सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश कौन सा है? यानी कि आपका लैंडलॉक कंट्री की बात हो रही है, तो विश्व का सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश कौन सा है? वो है आपका कजाकिस्तान, ठीक है। ये भी आपके एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है, आप इसको याद रखना। हाल ही में कजाकिस्तान का नया प्रधानमंत्री कौन बना है? तो ये इस्माइलोव, ठीक है ना। अभी पुराने जो प्रधानमंत्री थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया था तेल की कीमतों के बढ़ने की वजह से, इसलिए जो है वहाँ के जो नए प्रधानमंत्री बने हैं वो हैं आपके इस्माइलोव, ठीक है। ताशकंद समझौता कहाँ हुआ था? तो ताशकंद समझौता हुआ था उज्बेकिस्तान, ठीक है ना। तो उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, ठीक है, किर्गिस्तान, ये सब अलग-अलग हैं। तो याद रखना कि ताशकंद समझौता कहाँ हुआ था? उज्बेकिस्तान में। अगर आपसे युद्ध अभ्यासों के बारे में बात की जाए तो दश्तलिक युद्ध अभ्यास जो है ये भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य में होता है। कौन सा? दश्तलिक या फिर डस्टलिक इसको बोला जाता है, भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य में। खंजर युद्ध अभ्यास आपने देखा होगा, खंजर होता है आपका भारत और किर्गिस्तान के मध्य में, ठीक है ना। खंजर आपका भारत और किर्गिस्तान के मध्य में। काज इंड, ठीक है, के ए जेड और उसके बाद आपका I N D, तो इसी आपका के ए जेड से आपका कजाकिस्तान हो गया, I N, I N D से हो गया आपका भारत। तो काजिंड जो होता है वो भारत और कजाकिस्तान के बीच में होता है। इसके अलावा अभी हाल ही में पिछले साल अभी हुआ था जो है सितंबर अक्टूबर के महीने में अल नगाह। तो अल नगाह ये कहाँ पे किसके किसके मध्य में होता है? ये भारत और ओमान के मध्य में। संप्रीति आप याद रखना, संप्रीति कई बार पूछा भी गया है। संप्रीति आपका भारत और बांग्लादेश के बीच में एक युद्ध अभ्यास है। इसके अलावा एकुवेरिन जो है ये भी इंपॉर्टेंट है, तो एकुवेरिन जो युद्ध अभ्यास है ये भारत और मालदीव के बीच में होता है, ठीक है। संप्रीति बांग्लादेश, भारत बांग्लादेश, अल नगाह भारत ओमान। ऑपरेशन सर्द हवा, ठीक है, एक ऑपरेशन जो है ये चलाया गया था किसके द्वारा? बीएसएफ के द्वारा, यानी कि आपका बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, इसके द्वारा ऑपरेशन सर्द हवा चलाया गया था, ठीक है।
अगला पॉइंट आपका विश्व सीमा शुल्क संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो सीमा शुल्क, विश्व सीमा शुल्क की बात हो रही है। विश्व सीमा शुल्क जो है आपका संगठन की मुख्यालय जो है इसका है आपका ब्रसेल्स बेल्जियम में, ठीक है ना। ब्रसेल्स बेल्जियम में। इसके अलावा आपका नाटो का मुख्यालय है और आपके यूरोपियन यूनियन का। अगर आपको याद हो कि यूरोपियन यूनियन में कितनी कंट्रीज़ हैं, ठीक है, तो आप कमेंट करके बताइएगा कि यूरोपियन यूरोपियन यूनियन में वर्तमान में कितनी कंपनी नहीं कितने देश शामिल हैं। ओके, वस्तु और सेवा कर जीएसटी किस सूची का विषय है? तो जीएसटी जो है आप सबको पता है कि जीएसटी एक समवर्ती सूची का विषय है, केंद्र में लगता है, राज्य में लगता है, केंद्र राज्य दोनों में दोनों में लगता है, ठीक है ना। C G S T, S G S T आपने सुना होगा। तो ये आपका एक अप्रत्यक्ष कर है, इनडायरेक्ट टैक्स है जी एस टी, और ये समवर्ती सूची का विषय है। ओके, भारत हाल ही में वीर बाल दिवस कब मनाए जाने की घोषणा की गई? तो वीर बाल दिवस की घोषणा अभी जो है की गई थी 2021 में, ठीक है ना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, और ये हर वर्ष 26 दिसंबर को अब मनाया जाएगा वीर बाल दिवस, ठीक है। तो वीर बाल दिवस हर वर्ष अब 26 दिसंबर को मनाया जाएगा। नेक्स्ट है आपका विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी। तो इसका जो है विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी, इसको जो है सार्ट में वाडा बोला जाता है। इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका मुख्यालय है आपके मॉन्ट्रियल कनाडा में, ठीक है, मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका मुख्यालय है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में भी आप, आपने सुना होगा कि 1987 में ये हुआ था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है। और ये किस लिए हुआ था अगर ये पूछ लिया जाए तो ये हुआ था ओजोन परत के संरक्षण के लिए, ठीक है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके लिए हुआ था? ओजोन परत के संरक्षण के लिए। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि रामसर कन्वेंशन किस लिए हुआ था तो वो किस लिए हुआ था, आप कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको याद हो तो, ठीक है ना। रामसर कन्वेंशन भी आपसे एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? तो ये आपका हाल ही का करंट का क्वेश्चन है। भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र स्थापित किया गया कहाँ पे? तो वो स्थापित किया गया है केरल में, ठीक है, याद रखिएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार इस राज्य में है, अगर ये पूछ लिया जाए तो आप सब जानते हैं कि सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ पे है, तो सर्वाधिक लिंगानुपात आपके केरल में है और 2011 की जनगणना के अनुसार जो न्यूनतम लिंगानुपात था ये आपके हरियाणा राज्य में है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में कुल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं, तो शास्त्रीय नृत्य आपके कितने हैं? आठ हैं, ठीक है। तो अगर आपको याद हो कि सत्रिया, सत्रिया कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है, तो आप कमेंट करके आप बताइएगा कि सत्रिया कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है ना। भारत में कुल कितनी शास्त्रीय भाषाएं हैं? तो शास्त्रीय भाषाएं छः हैं, ठीक है, ये दोनों अंतर आप याद रखना। शास्त्रीय नृत्य कितने हैं? तो ये आपके आठ हैं, और शास्त्रीय भाषाएं कितनी हैं? तो शास्त्रीय भाषाएं आपकी छः हैं। ओके, साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं के लिए दिया जाता है? कल आपको बताया गया था कि साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको मिला है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। ये आपके 24 भाषाओं में दिया जाता है। और ज्ञानपीठ पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिया जाता है? तो ये दिया जाता है आपके 23 भाषाओं के लिए। तो कल आपको ये भी बताया गया था कि ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको दिया गया है, अगर आपको याद हो तो आप कमेंट करके बताइए। ओके, भारत के संविधान में कितनी भाषाएँ हैं? तो वर्तमान में तो भारत के संविधान में है कुल बाईस भाषाएँ, ठीक है। वर्तमान में भारत के संविधान में कितनी भाषाएँ हैं? तो बाईस भाषाएँ वर्तमान में भारत के संविधान में हैं। लेकिन भारत के मूल संविधान में कितनी भाषाएँ थीं, ठीक है, यानी कि जब आपका संविधान बना था उस समय कितनी सम, इतनी कितनी भाषाएँ थीं, तो उस समय चौदह भाषाएँ थीं, लेकिन वर्तमान में कितनी है? तो वर्तमान में है बाईस भाषाएँ, ठीक है। पद्म विभूषण पुरस्कार आपका इंपॉर्टेंट होता है, तो पद्म विभूषण पुरस्कार चार लोगों को मिला था। ये आप चारों के नाम एक बार फिर से देख लीजिए, कल आपने इसको देखा था। चार व्यक्तियों को ये दिया गया है। आपका प्रभा अत्रे, इनको कला के क्षेत्र में मिला है। राधेश्याम खेमका को मिला है साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में। जनरल बिपिन रावत को सिविल सर्विस के क्षेत्र में, और कल्याण सिंह को मिला है किसके लिए? लोक कल्याण के क्षेत्र में, ठीक है। तो ये आप चारों नाम जरूर याद रखेंगे पद्म विभूषण से संबंधित, ठीक। इसके अलावा देखिए, भारत में किस दिव्यांग खिलाड़ी को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया? तो पद्म भूषण से किस दिव्यांग खिलाड़ी को सम्मानित किया गया है? तो वो है आपके देरे देवेंद्र झाझरिया, ठीक है। देवेंद्र झाझरिया को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। नीरज चोपड़ा को कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया? तो नीरज चोपड़ा को दिया गया पद्मश्री, ठीक है। पद्मश्री आपका नीरज नीरज चोपड़ा को दिया गया है। हाल ही में किन दो अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों के सीईओ को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो कल आपको बताया गया था, चार पांच नाम आपको बताए थे पद्म भूषण में। तो ये आपका सत्या नडेला जो कि माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं इनको, और सुंदर राजन पिचाई जो कि आपके गूगल के सीईओ हैं, इन दोनों लोगों को क्या किया गया? पद्म विभूषण पुरस्कार भारत सरकार की तरफ से दिया गया है। ओके, अगर आपको पता हो कि पद्म भूषण पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया है, तो वो आपको बता दें कि सत्रह लोगों को दिया गया है, और पद्मश्री पुरस्कार 107 लोगों को, और पद्म विभूषण पुरस्कार चार लोगों को प्रदान किया गया है। कल आपको ये बताया गया था। ओके, इजराइल के वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? तो अब आप आपके हैं नफ्ताली बेनेट। अगर आपको याद हो कि इजराइल के राष्ट्रपति कौन है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। इजराइल की सीमा किस सागर से लगती है? अगर आपसे पूछ लिया जाए तो इजराइल की सीमा लगती है भूमध्य सागर से। सत्रहवीं वन स्थिति रिपोर्ट 2021, तो वन स्थिति रिपोर्ट जो है हाल ही में आई है 2021 की, दो वर्ष में एक बार ये प्रकाशित होती है। तो सत्रहवीं वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार किस राज्य के वन क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है, यानी कि कहाँ पे वन क्षेत्र पिछले वर्ष के मुकाबले इस वर्ष सबसे ज़्यादा बढ़ा है, तो वो आपका आंध्र प्रदेश है, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। कलिंग रत्न सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो कलिंग रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है विश्वभूषण हरिचंद्रन को, और विश्वभूषण हरिचंद्रन जो है वर्तमान में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं, ठीक है, आंध्र प्रदेश के ये राज्यपाल हैं, इनको कलिंग रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है। कलिंग रत्न सम्मान कहाँ की सरकार द्वारा दिया जाता है? तो ये उड़ीसा सरकार के द्वारा दिया जाता है। कुचिपुड़ी नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो कुचिपुड़ी का जो संबंध है ये आपके आंध्र प्रदेश राज्य से है, ठीक है, आंध्र प्रदेश से आपका कुचिपुड़ी, आंध्र प्रदेश का संबंध जो है कुचिपुड़ी आपके शास्त्रीय नृत्य से है। अगर आपको पता हो कि किस राज्य में दो शास्त्रीय नृत्य हैं, ठीक है, किस राज्य से संबंधित दो शास्त्रीय नृत्य हैं, तो आप कमेंट करके बताइएगा।
रेड डाटा बुक कौन जारी करता है? तो रेड डाटा बुक जारी की जाती है आईयूसीएन के द्वारा, ठीक है। और रेड डाटा बुक में जो विलुप्त प्राय प्राणी होते हैं उनकी जानकारी दी गई होती है। आईयूसीएन का फुल फॉर्म क्या है? तो international union for conservation of nature, international union for conservation of nature, ये आपके रेड डाटा बुक की जो है, रेड डाटा बुक जारी करती है, ठीक है। आईयूसीएन एक संस्था है। पक्षियों का अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो पक्षियों का जो अध्ययन होता है वो बोला जाता है आपका ऑर्निथोलॉजी। बर्डमैन ऑफ इंडिया कौन है? तो बर्डमैन ऑफ इंडिया आप याद रखना सलीम अली है, कई बार पूछे गए हैं ये, ठीक। नलवाना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो नलवाना पक्षी अभ्यारण्य आपके चिल्का झील के बीचों बीच, बीचों बीच नहीं है, मतलब चिल्का झील में ही स्थित है ये पक्षी अभ्यारण्य। और ये किस राज्य में है? तो ये आपके उड़ीसा राज्य में है। तो ये आज के थे हमारे महत्वपूर्ण lallntop प्रश्न, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, वीडियो को आप शेयर जरूर कर दिया कीजिए अपने दोस्तों तक, वीडियो पे आप कमेंट कुछ कर दिया कीजिए, पसंद आया हो तो लाइक कर दें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।